हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम जिस मूवी की एक्सप्लेनेशन करेंगे उसका नाम है दी ममी और ये मूवी रिलीज हुई है 2017 में। मूवी के स्टार्ट में हमें लंदन का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन वर्कर को नाइट की कब्र मिलती है जिसे सन 1127 में एक रेड जिम के साथ दफनाया गया था। अगले सीन में हमें एक आदमी दिखाया जाता है जिसका नाम हेनरी था। उससे जैसे ही पता चलता है कि यहाँ एक कब्र मिली है, वो यहाँ आता है और वर्कर्स को कुछ पैसे देता है और कहता है कि ये जगह छोड़ दो। और वो कहता है कि सच कभी छुपता नहीं है, उसने बाहर आके ही रहना होता है। उसके बाद वो अपनी स्टोरी बताने लगता है जिसमें वो एक इजिप्ट की प्रिंसेस एमनेट के बारे में बताने लगता है जो कि बहुत तेज और अच्छी वॉरियर थी, यानी कि जंगजू थी। इजिप्ट के किंग फिरौन की एक बेटी थी और फिरौन के बाद इजिप्ट पे हुकूमत उसी की बनती थी। उसके बाद फिरौन की दूसरी वाइफ से एक बेटा पैदा होता है जिसने आगे जाके उसका वारिस बना था। एमनेट को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है क्योंकि अब ये सब उसके हाथों से चला जाएगा और वो इजिप्ट की वारिस भी नहीं रहेगी, तो वो उनसे रिवेंज लेने का सोचती है और डेथ डेमन यानी मौत के फरिश्ते से समझौता करती है कि वो इस दुनिया में शैतान को लेकर आएगी और खुद भी यहाँ पे रूल करेगी। उसके बाद वो अपने फादर और उसके बेटे को मार देती है। अब वो शैतान को इस दुनिया में लाने के लिए एक इंसान को चूज करती है जिसके जरिए वो उसे इस दुनिया में ला सके, लेकिन चिल्ला करने से पहले ही उसे जिंदा पकड़ लिया जाता है और मम्मी के रूप में इजिप्ट से कहीं दूर दफना दिया जाता है और जहाँ वो सालों से दफन है। सीन चेंज होता है और प्रेजेंट टाइम दिखाया जाता है। इराक में दो ऑफिसर्स निक और क्रिस टेररिस्ट पे अटैक कर रहे होते हैं। टेररिस्ट भी उन्हें मारने की काउंटलेस कोशिश करते हैं, लेकिन वो किसी तरह अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग जाते हैं। उसके बाद वो देखते हैं कि जिस जगह बॉम्ब ब्लास्ट से वो दोनों गिरे थे वहाँ पर एक मकबरा बन गया है और जमीन के नीचे है। और तभी वहाँ पर जेनिफर यानी जेनी आती है। वो निक को स्लैप करती है कि तुम हिस्ट्री के साथ क्यों खेल रहे हो। खैर फिर सीनियर ऑफिसर से इजाजत लेकर वो तीनों केव के अंदर जाते हैं, यानी वो अंडरग्राउंड जगह जो उन्होंने डिस्कवर की थी। अब काफी कोशिश के बाद वो लोग उस लेक में जो ताबूत था वो ऊपर की तरफ ले आते हैं। तब वो देखकर निक को कुछ विजन्स आने लगते हैं जिसमें उसको बार बार अहमद दिखाई देती है। इसके बाद उसके दोस्त क्रिस को एक मकड़ी काट लेती है और उसे अपनी बॉडी में बहुत सी अजीब सी चेंजेस महसूस होती हैं। जैसे ही वो बाहर आते हैं और ताबूत को बाहर निकालते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे कौवे आने लगते हैं जो कि काफी अजीब बात थी। जैसे ही वो उस ताबूत को प्लेन की मदद से लेकर जा रहे होते हैं तो क्रिस जिसको मकड़ी ने काटा था वो अजीब बिहेव करने लगता है। उसकी आंखें फिर जाती हैं और वो ताबूत को खोलने की कोशिश करता है और जब उसे रोकने की कोशिश की जाती है वो सबको मारने लगता है। वो सीनियर ऑफिसर को भी कई बार स्लैप करता है और जब वो जेनी को मारने के लिए आगे बढ़ता है तब निक उसे शूट कर देता है। इसी दौरान कुछ कौवे प्लेन पे हमला कर देते हैं और शीशा तोड़ते हुए अंदर आ जाते हैं। निक जेनी को पैराशूट पहनाकर प्लेन से नीचे भेज देता है और जबकि कुछ देर बाद वो प्लेन सारा का सारा क्रैश हो जाता है और सब के सब मारे जाते हैं। और जब मॉर्ग में सबकी लाशें पड़ी होती हैं तो उनमें से निक एकदम जिंदा हो जाता है। जैसे ही वो सेंसेस में आता है तो उसका मरा हुआ दोस्त उसके सामने आ जाता है। वो उससे बताता है कि एमनेट तुम्हें यूज कर रही है, तुम्हारे जरिए वो मौत के शैतान को इस दुनिया में लाना चाहती है। सीन चेंज होता है और हमें दिखाया जाता है कि एमनेट ताबूत से बाहर आ चुकी है और वहाँ पे सबको मारकर खुद को ताकतवर कर रही होती है ताकि वो पहले जैसे बन सके। उसके बाद निक जेनी से मिलता है, वो उससे पूछती है कि, कि जहाज क्रैश होने के बाद भी तुम जिंदा कैसे बचे और इवन उसकी बॉडी पे कोई भी निशान नहीं है। उससे फर्दर बताती है कि वो एक आर्कियोलॉजिस्ट ग्रुप के लिए काम करती है, जहां उसे पता चलता है कि किसी प्रिंसेस के नाम को हिस्ट्री से हटा दिया गया और अब वो किसी खंजर को ढूंढ रही है जो शैतान का है और उस पे एक रेड जिम भी लगा हुआ है। यहाँ पे बताया जाता है कि वो खंजर और रेड जिम शैतान को ताकतवर बनाते हैं और ये सब उसी नाइट की किताब में मिला था जो कि दफना दिया गया था उसी रेड जिम के साथ, क्योंकि उसने वो जिम चोरी किया था। वो बताती है कि कुछ ही टाइम पहले उसकी कब्र लंदन में पाई गई है और रेड जिम भी वहाँ पर जरूर मौजूद होगा। वो बताती है कि ये मकबरा एमनेट तक ले जाता है जो इजिप्ट की प्रिंसेस थी और ये भी बताती है कि उसने क्यों अपने फादर और उनके बेटे को कत्ल किया था। वो उसे ये सब बता ही रही होती है कि निक का फ्रेंड क्रिस उसे बुलाता है। वो उसे बताता है कि वो दोनों इमॉर्टल हैं, यानी वो जिंदा ही रहेंगे हमेशा, और तुम इसीलिए प्लेन क्रैश में बच गए और तुम्हें इसी के मुताबिक चलना होगा वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। वो लोग उस ताबूत के पास जा रहे होते हैं तो वो देखते हैं कि एमनेट बहुत से लोगों को मार के खुद ताकतवर हो रही है और वो जैसे ही निक को मारने लगती है वो देखते हैं कि खंजर पर रेड जिम मिसिंग है। वो ये देखकर परेशान हो जाती है। साथ ही साथ वो जेनी को नोटिस करती है और जेनी का पीछा करने लगती है। निक जैसे तैसे जेनी को बचा कर बाहर ले आता है, जहां उसे एक ट्रक दिखाई देता है और निक उसमें बैठ कर चला जाता है। लेकिन हमें यहाँ पर एमेट दिखाई देती है और निक उस ट्रक को एमेट की तरफ मोड़ देता है, क्योंकि एमेट ने निक को पोजेस किया हुआ था, यानी काबू में किया हुआ था। ओवर स्पीड होने की वजह से ट्रक उलट जाता है और एमेट जेनी को मारने ही वाली होती है कि तभी वहाँ उसके ग्रुप के लोग एमेट को पकड़ लेते हैं और उन तीनों को हेड क्वार्टर ले आते हैं। और तब हमें पता चलता है कि, कि जेनी का बॉस कोई और नहीं बल्कि हेनरी है और वो खुद भी एक मॉन्स्टर है। और जब उसके साथ ऐसा होता है तो उसको खुद को कंट्रोल करने के लिए इंजेक्शन लगाना पड़ता है। उसके बाद वो लोगों को उस जगह पर ले जाता है जहां एमेट को रखा गया था। वो उसी बॉडीज पे कुछ एक्सपेरिमेंट्स कर रहा था और फिर दिखाया जाता है कि, कि उस मकबरे में वो रेड जिम मिल जाता है। जेनी अपने बॉस से पूछती है कि क्या वो निक को भी मार देगा। पता चलता है कि वो भी शैतान को इस दुनिया में लाना चाहता है और वो निक की बॉडी को यूज करेगा, फिर उसकी बॉडी को पूरा काट कर उसे एक्समाइन करेगा, क्योंकि निक ने ही शैतान को एक्टिवेट कर दिया था हजारों सालों बाद और अब एमेट ने उसे ही चूज किया है दुनिया में लाने के लिए, इसीलिए वो लोग निक को मारना चाहते हैं। दूसरी तरफ एमेट उनके एक आदमी को कब्जे में कर लेती है और खुद को आजाद करवा लेती है। उसके बाद निक और जेनी उस रेड जिम को डिस्ट्रॉय करने जाते हैं। एमेट भी अब पूरी तरह आजाद हो गई होती है। इसके बाद लंदन में एक बहुत बड़ा तूफान आता है और निक और जेनी किसी तरह अपनी जान बचाने के लिए एक अंडरग्राउंड टनल में चले जाते हैं। अब एमेट उस जगह आ जाती है जहां मकबरा मिला था। अब वो सभी मुर्दा लोगों को जिंदा कर देती है और सारे गार्ड्स को मार के रेड जिम ले लेती है। और दूसरी तरफ टनल में निक और जेनी के पीछे वो मुर्दा लोग लग जाते हैं और दीवार को तोड़कर दोनों को पानी के अंदर फेंक देते हैं। कुछ ही देर बाद एमनेट जेनी को पानी के अंदर से खींच लेती है और वो बेहोश हो जाती है। निक किसी तरह उसको पानी से निकाल के बाहर ले आता है और वहाँ उसे एमनेट के लोग पकड़ लेते हैं। एमनेट निक को मारने के लिए खंजर लेके उसके पास जाती है। उन दोनों में खूब लड़ाई होती है। निक दूर जाके गिरता है और फिर एमनेट देखती है कि वो जिम वाला खंजर निक के पास है। निक उस जिम को तोड़ने ही वाला होता है कि एमनेट उसे रोक देती है और रिक्वेस्ट करती है कि इसे ना तोड़ो, इसके जरिए तुम हमेशा जिंदा रहने वाले गॉड बन सकते हो और तुम्हारे पास हर तरह की ताकत होगी, तुम दुनिया पे रूल कर सकोगे। निक अचानक से उस खंजर से अपने आप को मार लेता है और एमनेट परेशान हो जाती है और फिर निक के अंदर उस डेड डेमन की सारी क्वालिटीज आ जाती हैं और पावर्स भी आ जाती हैं और वो निक पर अपना कब्जा कर लेता है। लेकिन निक की नजर जैसे ही जैनी पर पड़ती है उससे कुछ मेमोरीज याद आने लगती हैं और वो फिर से खुद पे अपना कंट्रोल पा लेता है और वो फिर खुद पे कंट्रोल करके एमनेट को मार देता है और जैनी को ठीक करने में कामयाब हो जाता है और जैनी होश में आ जाती है। सीन चेंज होता है और हमें दिखाया जाता है कि निक अब इजिप्ट चला गया है और वो अपने दोस्त क्रिस को भी जिंदा कर लेता है और अब वो नए रास्ते की तलाश में था और इसी सीन के साथ मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल Few Minutes Movies को सब्सक्राइब कर लीजिए।